तो हलो फ्रेंड्स, वेलकम टो आर यूटुब चैनल इलेक्ट्रिक लोको नॉलेज आज बात करेंगे कन्वेंशन लोको को किस तरह से ग्राउन किया जाता है जब कभी भी आपको ST कंपार्टमेंट में जाने की जरुवत होती है तो लोको को ग्राउन करके ही ST कंपार्टमेंट में जाया जाता है या फिर लोको को ग्राउन करने का दूसरा परपस यह होता है कि जब कभी भी आपको LT टेस्टिंग करनी हो तो लोको को ग्राउन करके ST कंपार्टमेंट में जाया जाता है तो safety purpose से लोको को ground करके ही ST compartment में जाना चाहिए तो लोको को ground करने की पूरी इदी आज हम इस वीडियो में आपको बताएंगे दोस्तों वीडियो को start करते हैं सबसे पहले आपको S9 लगाकर लोको को खड़ा कर लेना है यह S9 है, S9 लगाकर लोको को खड़ा कर लेना है यहां डेट स्लेंडर में प्रेशन का आना स्विश्चित करना है उसके बाद आपको A9 को emergency position में लाने के बाद आपको लोको को secure कर लेना है उड़नरेज लगाकर और उसके बाद उसको का VCB ओपन करने के लिए पहले PLCP को off करें और उसके बाद PLDJ द्वारा लोको का VCB ओपन करें देखे लोको का VCB ओपन हो चुका है LSD की light जल चुकी है और उसके बाद GPT को zero position पर लाकर पेंटो लोवर करें एवं physically भी यह insure कर लें कि पेंटो लोवर हो चुका है GPT की को zero पर लाने के बाद आपको इसको निकाल लेना है एवं corridor one में चाना है वहाँ पर बीवी बॉक्स लगा है उसमें लगाना है चलिए अब corridor one में चलते हैं और आगे की लिए आपको बताते हैं तेकि corridor one में हम लोग आ चुके हैं और corridor one में यहाँ पर आप देख सकते हैं यह है बीवी बॉक्स यह पूरा बीवी बॉक्स है बीव बॉक्स में यहाँ इस slot में आपको यह जैट पिटी की लगानी है 17 बजे की position में यह लगेगी और 17 बजे की position में लगाकर इसको गुमाकर 19 बजे की position में लागाँ, गेट-पिटी की को 17 बजी की पॉजिशन से 19 बजी की पॉजिशन में लाने के बाद, जो हमारा सरो मोटर में जो प्रेशर गया वाह है, वो निकल जाएगा, वो प्रेशर जाने का रस्ता सरो मोटर में बंद हो जाएगा, और उसके बाद ये HOM हैंडल प्री हो प्रोइटिकल से ओर्जेंटल पॉजिशन में करने से यह होता है कि उपर लोकों के रूप में दो नॉब लगी भी है, जो कि एक ट्रांस्फरमर को अर्थ करेगी और दूसरा पूरे रूप एक्टिक्युपेंट को अर्थ करेगी, और तीसरा यह फीचेट की जो है, यह फीच return करना है तो ht compartment में इस चावी से हम दरवाजा खोल कर अंदर जा सकते हैं और हमारा काम करके वापस को lock कर सकते हैं इस feature key को निकालने के बाद ये हम handle आपका lock हो जाएगा ठीक है अब इसको unlock करने के लिए हमको पहले ये सबसे पहले ये feature key लगानी है जिससे हम handle free हो चुका है देखिए नीचे की तरफ आगया है अब लोको अब unground हो गया आपका और ये जेट पीटी की आज से निकाल लेनी है जेट पीटी की निकाल लेने के बाद अब लोको पूरी तरह से आपका unground हो चुका है अब इसको आप ht mode में चालू कर सकते हैं तो दोस्तों आज हमने conventional लोको को किस तरह से ground किया जाता है उसकी पूरी विदी बताई है तो वीडियो कैसा लगा आपको हमें comment करके बताईएगा और हमारे चैनल को subscribe कीजिए और वीडियो को like कीजिए